नमस्कार मैं वसंद्रावल आज मैं आपको बताने आया हूँ शीववास के बारे में शीववास कैसे देखा जाता है शीववास की रचना किसने की शीववास को क्यों देखा जाता है उसका क्या महत्व है ये सारी बाते आज मैं आपको विस्तार से बताने के लिए आया हूँ सबसे पहले हम लोग जानेंगे के शिव वास की रचना किस ने की तो शिव वास की रचना नारद मुनी ने की और नारद मुनी के कहया नुसा जबी भी शिव जी की कोई विशेस पुजा करनी हो तो उस समय शीव वास को देखना अती अती अवशक होता है अभी प्रश्टने उड़ता है कि शीव जी की कौन सी विशेस पुजाय होती है तो सुनिए जबी भी कोई व्यक्ति महा मृत्यम जैके सवा लाक जाप करता हो और आकरी में उसका पूर्णा होती करना हो यानि कि दशांस होम करना हो तब शीव वास को अवश्य देखना चाहिए जबी भी कोई व्यक्ति लगुरुद्र करता हो अती रुद्र करता हो महारुद्र करता हो तबी भी शीव वास को देखना अती अवशक होता है वैसे ही अगर कोई मंदिर के अंदर शिवजी की मूर्ती की प्राहपतिष्ठा करनी हो कोई मंदिर के अंदर शिवलिंग की स्थापना करनी हो कोई शिवजी के मंदिर के उपर ध्वजा का रोपन करना हो तो उस समय शिववास को देखना अती अती आवशक है अभी दूसरा श्टेप ये में बताने जा रहा हूँ कि शीववास कभी नहीं देखा जाता है तो सुनिए जबी भी हम कोई भी सोमवार के दिन किसी ज्योती लिंग पर जाकर रुद्रा भी शेक करते हैं तो उस समय शीववास देखनी के आवशक्ता नहीं होती उसके बाद हर महिने की त्रेवदशी के दिन शीवरात्री आती है उस समय भी शीववास देखनी के आवशक्ता नहीं होती है उसके बाद श्रावण महिना पूरा की पूरा श्रावण महिना शीववास देखनी के आवशक्ता नहीं होती है और जो लोग शीवजी की पूजा पाथ आरागना निट्य करते हैं रोज शीवजी का पूजा भिशे करते हैं उन लोगों को भी शीववास देखने के अवश्यक्ता नहीं होती शीववास तभी δेखा जाता है जब शीवजी की कोई भिशेस पूजा करनी हो जैसे मैंने पहले ही कहा लगुरुद्र, अतिरुद्र, महारुद्र, शिवलिंग की स्थापना, शिवजी की मूर्ति की स्थापना, महा मूर्ति जी का दशांस होम, उस समय शिववास को देखा जाता है अब ये शिववास होता क्या है, तो वो सुनिए शीवास से हमें पता चलता है कि पूरे महिने की कौन सी तिथी के दिए शीव जी कौन सा कार्यक कर रहे है फिसे कौँगा पूरे महिने की कौन सी तिथी के अंदर शंकर भगवार कहां पर निवास कर रहे है वो अलग अलग साथ चीजे हमें पता चलती है और उसके द्वारा हमें पता चलता है कि शिवजी की पूजा कब करनी चाहिए और कब नहीं करनी चाहिए तो उसका एक बहुत आसान सा फार्मूला है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ उसका फार्मूला ये है कि जो भी तिथी है सुकल पक्ष या कृष्टन पक्ष जो भी तिथी है सबसे पहले उसे दो से गुणाकार कर दिया जाए यानि कि मंटिप्लाइ कर दिया जाए फिर जो संख्या आती है उसमें पांच को एड कर दिया जाए पांच को एड करने के बाद जो भी संख्या आती है उसे सास से डिवाइट कर दिया जाए साथ से डिवाइट करने के बाद जो से संख्या आती है उस पे से हमें पता चलता है कि शिवजी कहा पर निवास कर रहे हैं उस तिथी पे शिवजी कौन सा कार्य कर रहे हैं फिर से कहूंगा नसुना हो तो जो भी तिथी आप पसंद करते हो वो तिथी को सबसे पहले दो से गुणाकार किया जाए यानि उसका दुगना किया जाए उसके बाद उसमें पांच को एड कर दिया जाए पांच को एड करने के बाद जो संख्या आती है उसे साथ से डिवाइ तिथी के अंदर कौन सा कार्य कर रहे होंगे, कहा पर निवास कर रहे होंगे और उसके आधार पर हमें सुनिश्चित करना होता है कि शिवजी की पूजा यान कि शिवजी की विशेस पूजा करनी या नहीं करनी, तो आएए सबसे पहले हम लोग जानते हैं तिथी के बारे में जैसे कि आप सभी को पता है कि जब हम सुकल पक्ष की तीधी को लिखते हैं तो एकम को एक लिखते हैं, दृतिया को दो लिखते हैं, तृतिया को तीन लिखते हैं, चतुर्धी को चार लिखते हैं, पंचिमी को पाँच, छष्टी को छे, सप्तमी को साथ, ऐसे हम पूनम तक लेकिन जब क्रिष्टपक्ष की बारी आती है तो ज्यादातर लोग वही लिखते हैं क्रिष्टपक्ष एकम, धृतिया, तृतिया, चतुर्दी, पंचमी, छष्टी, सप्तमी, अश्टमी, नौमी, दसमी, ऐसी लिखते हैं लेकिन हकीकत में इस फॉर्मूले के अंदर हमें क्रिष्टपक्ष एकम को 16 लिखना है, क्रिष्टपक्ष धृतिया को 17 लिखना है, क्रिष्टपक्ष तृतिया को 18 लिखना है, यानि कि ये तिधी के अंदर 15 को एड़ कर देना है जबी भी आप कृष्टनपक्ष ये तिथिया लिखते हो तो उसके अंदर में 15 को एड़ कर देना है तो ये संख्या आ जाएगी जैसे कि कृष्टनपक्ष एकम के अंदर 15 एड़ करोगे तो 16 आ जाएगा जैसे कि कृष्टन पक्ष दृतिया के नंदर 15 एड करोगे तो 18 आ जाएगा ऐसे ही calculation करना है अब यह formula क्या है वो देख लीजिए सबसे पहले हम लेते हैं सुकल पक्ष की तिथी सुकल पक्ष की दृतिया को लेते हैं तो सुकल पक्ष दृतिया को हमें सबसे पहले 2 से multiply करना है तो 2 दुनी 4 अभी जो संक्या आई उसमें 5 को add कीजिए तो 4 में जब 5 को add करते हैं तो total क्या आता है? 9 आता है अभी जो 9 संक्या है उसे 7 से divide किया जाए तो 7 एकम 7 तो बच गये कितने? 2 तो 2 जब से संक्या आगई तो हमें पता चल जाता है कि उस समय उस तिथी को शिव जी अपनी पत्नी के साथ होंगे तो उनकी पूजा करना लाबकारी होगा दूसरा example देता हूँ कि मालो कृष्टपक्ष चतूर्थी है और कृष्टपक्ष चतूर्थी के दिन हमें देखना है कि शिव जी कहा पर निमास कर रहे है तो कैसे जाना जाता है तो सबसे तो पहले मैं आपको बता दू कि कृष्टपक्ष चतूर्थी के अंदर 15 को एड़ कर दिया जाए जब 15 को एड़ करेंगे तो टोटल इतना आगया 19 तो 19 को हमें 2 से मंडिब लाए करना है 2 से गुणा करना है तो 19 को 2 से जब गुणा कार करते है तो 19 टूज़ा 38 38 के अंदर फिर 5 को एड़ करना है तो 38 के अंदर 5 को एड़ करेंगे तो 43 हो गया 43 को हम 7 से डिवाइट करेंगे 7-6-2-4 तो 43 में से 42 गया तो कितना बच गया एक तो अगर 6-1 रह जाता है तो हमें पता चल जाता है कि शिव जी कैलास परमत के उपर बैठे हैं तो उस समय पूझा करने से लाब होगा शिव जी की कोई भी विशेस पूझा की जाए तो शिव जी प्रसन्न होंगे और अच्छा अशिर्वात देंगे ठीक उसी प्रकार तीसरा एक्जाम्पल लेते हैं क्रिश्टपक्ष अश्टमी को लेते हैं तो क्रिश्टपक्ष अश्टमी के अंदर 15 को एड कर दिया जाए तो हो गए 23 23 को 2 से मंटिप्लाय किया जाए तो ह हो गया 46 46 के अंदर पांच को एड कर दिया जाए तो 51 तो सास से भागा कर किया जाए तो सत्यु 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 अगणपचा 7749 तो बज गए दो तो हम समझ जाएंगे शिव जी गवरी के साथ अपनी पतनी के साथ दिराजमान है और उस समय शिव जी की कोई विशेस पूजा की जाए तो शिव जी प्रसंद नहूंगे अभी हम लोग जानेंगे कि सेस क्या रह जाता है तो उससे शिव जी कहां पर हो जानेंगे यहाँ पे देखिए अगर शेस एक रह जाता है तो हम समझ जाते हैं शिव जी कैलास के उपर बैठे हैं शिव जी अगर शेस दो रह जाता है तो हम समझ जाते हैं उस तिति को शिव जी अपनी पतनी गोरी के साथ बैठे हैं अगर तीन सेस रह जाता है तो हम समझ जाते हैं उस समय शिवजी नंदी बैल के उपर विराजमान होंगे अगर चार सेस रह जाता है तो हम समझ जाते हैं कि उस समय सभी भगवानों की कोई सभा होगी और उस सभा के अंदर शिवजी विराजमान होंगे अगर पांस सेस रह जाता है तो हम समझ जाते हैं कि उस समय शिवजी अपनी पत्नी के साथ भोजन ग्रहन करते होंगे छे रह जाता है शेस तो हम समझ जाते हैं उस तिती के अंदर भगवान अपनी पत्नी के साथ क्रिडा रत्मे मगन होंगे और अगर सुन्य रह जाता है तो हम समझ जाते हैं कि भगवान शिव जी उस समय समशान के अंदर बैठे होंगे तो ये अलग-अलग साथ पॉइंट है जिसमें से छे नंबर है एक सुन्य आता है शेश में तो विया ये गहराई से जानते हैं अगर ये फॉर्मूले के तहट अगर एक सेस रह जाता है तो हम समझ जाते हैं कि शिव जी कैलास परवत के उपर बिराजमान है और अगर उस समय उस दिथी के अंदर अगर शिव जी की कोई विशेश पूजा की जाए तो संकर भगवान उसे यस जस की प्राप्ति हो यस जस किर्थी प्राप्त हो उसके जीवन में उसे समाज के अंदर मान संबान पदप्रतिष्टा की प्राप्ति हो और धन का लाब हो तो जब शेस एक रह जाता है तो हम समझ जाते हैं कि शिव जी कैलास परवत के उपर मैठे हैं और उस समय श पूरा कैल्कुलेशन करते हैं और सेस दो रहे जाता है तो हम समझ जाते हैं कि उस स्थिथी के अंदर शंकर भगवान अपनी पत्नी गवरी जी के साथ बिराजमान है अगर उस समय शिवजी की कोई विश्यस पूजा की जाए तो शिवजी के तरब से हमें आशिरवाद मिलते ह हैं और हमें सर्वप्रकार के भौतिक सुकों की प्राप्ति होती है सर्वप्रकार के सांसारिक सुकों की प्राप्ति होती है व्यक्ति अपने जीवन के अंदर धनवान यश्वान किर्तिवान बनता है और समाच के अंदर पदप्रतिष्ठा की प्राप्ति करता है अगर फॉ उस दिन अगर उस दिथी के अंदर अगर शिव जी की कोई विशेस पुजा की जाए तो शिव जी के तरब से व्यक्ति को आशिदवाद मिलते हैं कि उसके जिवन में सुख, शांती, आनंद, संतोष, समुरुद्धी उसे प्राप्त होगी, अगर वो व्यक्ति जो बुद्धी रहे जाता है, तो हम समझ जाते हैं कि शंगर भगवान, बाकी के सभी भगवानों के साथ सभाग रूह के अंदर बैठे होंगे, और सभाग रूह के अंदर उनकी चर्चा विचाना चलती होगी, अगर उस समय शिव जी की कोई विशेस पूजा की जाए, तो शिव जी उस प परिशानिया और संताप बढ़ सकता है, लोगों से रिस्ते खराब हो सकते हैं, अगर सेस पांच रहे जाता है, तो हम समझ जाते हैं कि शंगर भगवान, देवाती देव, महादेव, अपनी पतनी गवरी के साथ भोजन करने के लिए बैठे होंगे, वो तिथी के अंदर आओ ये काम करके आओ, वो काम करके आओ, हमें कोई खाने से उठा दे, तो हमें इतना तकलीफ होगा, तो हम चिड़ जाते हैं, तो उसी प्रकार भगवान को भी कुरो दाता है, तो उस समय अगर जो को व्यक्ति पुझा करता है, तो व्यक्ति को शारीलिक एबा मांसिक और अगर जो फॉर्मूली के तहत उस तिथी के अंदर शुन्य शेस रह जाता हो तो हम समझ जाते हैं कि उस समय भगवान शिवजी स्मशान में बैठे होंगे भूत, प्रेत, पिचास के बीच में और ऐसे सिर्थी में अगर जो कोई तिथी के अंदर शिवजी की विशेस पू आणे की विदी को ही शिवास कहते हैं और ये शिवजी तब देखा जाता है जब शिवजी की कोई विशेस पूजा की जाती है जैसे की लगुरुद्रव, महारुद्रव, अतिरुद्रव, महावरतिज्य का दशान्स वहोम, उसके बाद कोई मंदिर के अंदर शिवजी की नहीं देखना है, तो हर महने की त्रेयोदशी जब शिवरात रियाती है तब शिववास को न देखे, श्रावण महने के अंदर भी शिववास को न देखे, कोई जोती लिंकी उपर आप गए हो और वहाँ पे आप रुत्रा भी शिक करना चाहते हो, तो भी शिववास को न दे अगर आपको अच्छा लगाओ तो जुरूर लाइक करना सब्सक्राइब करना नमस्कार